What's up guys, I hope you are doing well, I am wearing, welcome to Steller family, तो कैसे हो दोस्त मैं आसा करता हूँ, शांदा तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजोई कर रहे हो, अपनी सेहत, फैम्ली और पाड़ का दियान काफी एच्छे से रख रहे हो, यहाँ पर हम लोग बात करेंगे एक important day के बारे में, जो की बात करता है, remembrance and a tribute to victim of terrorism, यानि के एक तरीक से याद करना है, इसमरन करना है, और tribute यानि के सरद्धांजली देनी है, जो भी terrorism की वेसे, जिन भी लोगों के उपर कोई भी किसी भी तरीकी से पोलम पड़ी है, किसी जान गई है, किसी की family से, या फिर जो भी पोलम देखने को मिली है, तो आंतकवाद की वज़े से, जो भी पोलम देखने को मिली है, उसको हम लोग याद करते हैं, और उनको सरद्धांजली देते हैं, तो 21 अगस्त जो है, वो इसी के लिए celebrate किया जाता है, एक तरीके से aim यह रहता है, जो भी victim है, या जो इस सिकार बने इस particular पोलम के, जिसको आप लोग टेरिजम यान कि आतकवाद बोलते हैं, उससे लोगों को पोटेट के जा सके, और ऐसी पोलम को इसी फूचर में देखने को नहीं मिल सके, तो उनके right के बारे में बात की जाते हैं, और इसी के साथ में, उनके fundamental जो freedoms हैं, उनके बारे में बात की जाती है, आप लोगों ने दिखा होगा, आज के लिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं, जो terrorism का सिकार होते हैं, अगर बात करें, खासकर Syria के अंदर, Iraq के अंदर, Iran के अंदर नहां पर ये condition आप लोग को देखने को मिलती है, पर लेकिन उनकी कोई voice नहीं सुनता है, उनकी कोई आवाज नहीं सुनता है, उनको support की जुरत है, अगर उनको support मिलेगी तभी आप लोग चीजों को समझ पाओगे, आप लोग को सायद याद होगा अगर आप लोग Facebook पर मुझ की गई, अगर वो वीडियो आप लोग सुनोगे, तो सुनकर आप लोग की आँखों में आसवा जाएंगे, जैसी जिन्द की आप लोग जी रहे हो, आप लोग उसका सुक्रियादा आदा करोगे कि हाँ यार, हम लोग बहत अच्छी जिन्द की जी रहे हैं, क्योंकि लोग कैसी जिन्द की जी रहे हैं, क्योंकि आप लोग ने कभी देखी भी नहीं होगी, आप लोग ने एक्सपेक्टी भी नहीं की होगी, तो उसने अपनी पूरी आप बीती सुनाई, तो एक तरीकी से वो गया अपनी आवाज उठाना, कि कैसी हरकते उनके साथ में हो रही हैं, उसको कैसे रोका जाए, तो बेसिक परपज इसका ये रहता है, तो ये काफी important day आप लोग बोल सकते हैं, present scenario में जब ये condition देखने को मिलती है, नेक्स्ट यहाँ पर ये quiz है आप लोग के सामने जो कल मैं distance नहीं कर पाय था, तो quiz है आप लोग के सामने देख, कई बार quiz नहीं आप लोग को बताने है, जिसके दौरा root cause क्या है यहाँ पर इस वीमारी का, वो यहाँ पर इनके दौरा find किया गया था, next यहाँ पर बात के जा रहे है, IIT कानपूर के बारे में, IIT कानपूर के दौरा यहाँ पर अभी एक तरीके से, जो indigenous seed bell यहाँ पर डवलप के गी जिसक क्या फाइदा है, इसी के साथ में हाँ पर एक personality का नाम बताना है, 90 year की age में, अभी इनकी death हुई classical vocalist थे हाँ पर यह, जो की मेवात ही घराना से बिलोंग करते थे, तो इनका नाम आप लोग को बता होना चाहिए, Indian railway के दौरा यहाँ पर अभी world का tallest, जो घाट बिरीज बनान यहाँ पर यह developed के जा रहा है, इसमें क्या होगा, basically जो आग के जो राक बचती है, उसको यूज के जाएगा cement बनाने में, ठीक है, cheaper cost पर, तो यह जो news है, यह मैंने आप लोगों से कल डिसकस नहीं की थी, आज इसको डिसकस करूँगा, attempt कीजे, वरना answer तो मैं आप लोग को NTPC जो है, Central PSU है, यहनके Public Sector Undertaking है, यह बताना है कि समिनिष्टी के अंटर में आता है, इसी के साथ में हाँ पर बात की जा रही है, एक estimation आप लोग को बताना है कि कितने millions जो girls हैं, उनकी 18 साल से कम age में ही उनकी साधी हो जाती है, यह आप लोग को बताना है, क्योंकि याद ह यह बात बोलीगी, यह भी आप लोग को बताना है, Price Monitoring and Resource Unit के बारे में हम लोगों ने बात की थी, ठीक है, तो यह आप लोग को बताना है, कौन से राज्ये के द्वारे हैं हाँ पर अभी National Pharmaceutical, जो कि हमारी country में एक pricing authority है, यह Department of Pharmaceutical, कौन सी मिनिष्टी के अंटर में आती है, जो कि अगर कोई भी दवाईया है, उनके price के बारे में बात करती है, तो इसके बारे में आप लोग को यहाँ पर बताना है, ठीक है, आगे चलते हैं, next यहाँ पर आप लोग के सामने question के answer है, अच्छे से देखिए, सबसे पहले mosquito day के बारे में हम लोगों ने बात की थी, तो जिसको बोलागे हैं, आपर बायो, compost and rich, eco-friendly, glue blue, ठीक है, तो यह आप लोग याद रखेगा, जिसके बारे में हम लोगों ने बात के थी, ठीक है, तो कोशन बन सकता आप लोगों से, BEEEasy क्या है, ठीक है, तो इह important है, आपर यह किसानों को फाइदा पोचाने वाला है, जा रहे है, National Thermal Power Corporation जो लिमिटेड हैं, आपर इसके बारे में बात की जा रही है, तो रिहांद Super Thermal Power Station आप लोगो देखने को मिलेगा, जो की उत्तर प्रदेश के अंदर है, ठीक है, इसी के साथ में NTPC के बारे में बात की जा रही है, तो PSU आपर यह मिनिश्टी और पावर हो जाती है, तो यह जो डेटा है, यह बतायागी है है, आपर Unisave के द्वारा, और यह डेटा ओली इंडिया का है, भारत का है, बाकि ओल ओवर वर्ल्ल में आप लोग सोच सकते हैं, फिर यह अभी इंडिया के डेटा के बारे में बात की जा रही है, तो यह डेटा आप हैं, उनके प्राइज को मेंटेन नखा जा सकें, और कोई प्रोल्म हाँ पर देखने को नए मिले, ठीक है, तो इसके बारे में एक हलका सा आइडिया जरूर रखेगा, आईए अब आगे चलते हैं, निउस देखते हैं के करका, सबसे पहली जो निउस निकल कर आ रही है, एक को CBI का डिरेक्टर अपॉइंट किया गया था, तो अभी यहाँ पर 1984 के जो बैच के IPS उफिसर है, गुजरात कैडर के, इनको डिरेक्टर जनल ओफ बोडर शिक्रोडी फोर्स यान के BSF का डिरेक्टर जनल बना दिया गया है, नाम इनका राकेस अस्थाना, ठीक है, तो नाम डिबलर, देखी होता किया है, नोर्मली जो BSF है ना, वो एक बिल्कुल अलग फोर्स हो गई, नोर्मली कई बार उनके द्वारा गुहार लगाए जाती है, कि IPS ओफिसर जो हो गया, वो एक अलग सर्विस से निकल कर आता है, और हमारे उपर आकर बैठ जाता है, तो कई बार में कई बार बाते भी की जा चुकी है, मिश्टर स्थाना जो है, प्रजेनली वर्क कर रहे है, डिरेक्टर जनल ब्यूरो अप सीविल अविएशन सीक्योर्डी, ठीक है, इसी के साथ में हाँ पर ये एडिस्टनल जो चार्ज इनके पास में रहने वाला है, ये नार्कोटिक जियो नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का और ब्राइमरी हमारी कंट्री में ब्राइमरी गार्डिंग फोर्स है, जो खास कर जो पाकिस्तान के साथ में जो ब्राइबर है, उसके ऊपर फोकस रहता है, फिर सनी देवल उहाँ पर उसको टेक ओर करने के लिए आते हैं, तो उस टाइम पर जो BSF उसको पीछ अठा दिया जाता है क्योंकि में लड़ाई आर्मी के द्वारा लड़ी जाती है और BSF तब तक होँआ पर होती है जब तक security प्रोवाइड करानी है BSF लड़ाई करने के लिए नहीं होती है लड़ाई करने की जब बात आती है तो हमारी आर्मी आती है बोडर एरिया में कुछ important बाते में आप लोग यहाँ पर इसके बारे में share करता हूँ जैसे कि हम लोग अगर बात करें हमारी country में Central Arm Forces के बारे में जिसको आप लोग CAPP भी बोलते हैं जिसका एक अलग से एक्जाम जो connect करा जाता है Assistant Commandant का और बाकी जो SSC conduct कराती है आपर जो lower post के लिए तो टोटल मिलाकर साथ recognize Central Arm Police Force है हमारी country में BSF Border Security Force एक हो गई इसके लावा Assam Rifle Central Industrial Security Force जिसको CSF बोलते हैं आप लोग Central Reserve Police Force इसी के साथ में Indo-Tibetan Border Police, Next यहाँ पर National Security Guard और Next यहाँ पर सेस्तर सीमाबल तो टोटल मिलाकर यह साथ हमारी country में CAPP Force की category में आती है BSF जो है इसका खुद का cadre होता है पर लेकिन जो इसको head कियाता है इनके जो director general बनते हैं वो यहाँ पर जो IPS होते हैं इनके Indian Police Services के जो officers होते हैं वो normally आप लोगो यहाँ पर देखने को मिलते हैं तो इसके चलते कई बार यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर अपनी आवाज भी उठाते हैं कि हमारी force का कोई officer यहाँ पर होना चाहिए बाकी एक important question यहाँ पर कई बार यह बनता है कि कौन कौन सी force जो है कौन कौन से border को secure करती है तो इंडिया और पाकिस्तान का जो border है उस पर BSF देखने को मिलेगी इंडिया और बंगलादेश का जो border है उस पर भी आप लोगो BSF देखने को मिलेगी तो important है इसके बारे में याद रखेगा इंडिया और पाकिस्तान का border यह देखें आप आप जो इंडिया और पाकिस्तान का border है यह वाला ठीक है यहाँ पर आप लोगो BSF नजर आएगा तो Jammu and Kasmir वाला reason होगी आप लदाक वाला reason Jammu and Kasmir पंजाब राइस्थान और गुजराग इसी के साथ में इंडिया और बंगलादेश वाला border आप लोग यहाँ पर देखें तो यह particular reason होगया तो इनमें आप लोग कौन देखने को मिलेगा इनमें आप लोग को border security force देखन पर आप लोग को देखने को मिलेगा इंडिया और नेपाल के border पर नोर्मली ठीक है तो इंडिया और बुटान के border पर इक है पाकिस्तान और बंगलादेस पर एक है चाइना पर अलग है और इंडिया और मैनमार पर है आसाम राइपार ठीक है इंडिया और मैनमार का बोडर आप लोग देखें आपर यह हो गया इंडिया और मैनमार का बोडर जिसको अरुनाचल परदेश, सनागलेंड, मनिपूर और मिजोरम आप लोग को देखने को मिलेगा ठीक है तो इसके बारे में भी आप लोग याद रखेगा तो यह कुछ फोर इसके द्वारे आप डेवलफ के जा रहा है इन्फराच्छर जो की बेसिकली रिहांद सूपर थर्मल पाउर जो स्टेशन अब तरप्रदेश में उसके लिए आप लोगो देखने को मिलेगा आखिर है क्या है आप देखिए जैसे आप लोग माली जैसे इलेक्टिटी आप लो जरूरी है तो उसका यूज करके सीमेंट बना जाता है सीमेंट के प्लांड में तो चीप कोस्ट पर यहांपर यह प्रोवाइड करा जाएगी सीमेंट के प्लांड पर ताकि वो राग को यूज के जा सके तो उसी के बारे में हाँपर बात के जा रही है तो एंटी पीसी जो Central PSV है जो कि Ministry of Power के अंडर में आता है और country में largest power generation company है यानिके हमारी country में सबसे ज़्यादा power generate की जाती है वो NTPC के दोरह generate की जाती है enable करते है power plant for upgrading utility यानिके enable करेंगे power plant को ताकि जो fly ऐसे यानिके जो ये राख है उसको use किया सके और सी के साथ में 100% utilization of यहाँ पर राख का होगा ये power plant में उसको utilize किया जाएगा अगर बात करें financial year 2019-2020 के लिए अगर बात किजाए almost यहाँ पर यह 44.33 million ton इतनी राख इखटी होगी जिसको अरलग-अलग productive purpose के लिए utilize किया गया तो इससे आप लोग समझ सकते हैं कई जगे इंट बनाने के लिए कई जगे cement बनाने के लिए कई जगे road बनाने के लिए इसका use के जाता है रिहान super thermal power project जो है वो coal based power plant है जिसमें आपर ये काफी जरूरी है कि इसको use के जाए कोल कहां से आते हैं आपर ये हैं अमलोरी और इसी के साथ में दुदी चुआ माइन्स यहां पर है जहां से ये कोल लाए जाता है water source कहां है रिहान रिजर्व से use कियाता है जो की stone river से निकल कर आता है तो ये particular जो news है ये काफी important है infrastructure development के point of से energy security के point of से तो ये सारी चीज़ आप लोग यहां पर इकट्टी एक जगे देखने को मिल जाती है तो यहां पर याद रखेगा जो हमारी country में जो PSU's हैं पावर से लेटर वो ministry और पावर के अंडर में आते हैं आगे बढ़ता हूँ next news है आप लोग के सामने हाँ पर बात की जा रही है कुछ particular projects के बारे में आप लोग ने देखा 1973 में हमारी country में इंद्रा गांधिजी के time पर project tiger स्टार्ट किया गया था ताकि जो tiger की population है उनको protect किया जा सके और ज़्यदा बढ़ाया जा सके तो उसी के चलते project tiger जो आगे चलकर काफी successful रहा और लगबग 3000 के करीब हमारी country में आज केड में tiger आप लोग को देखने को मिलते हैं इसी pattern पर project elephant स्टार्ट किया गया था पर लेकिन अभी recently दो नए mission स्टार्ट किया गया हमारी country में एक है project dolphin और दूसरा है project lowen इन दोनों project के tagline पर जैसे हाँ पर इनको start किया गया था तो इस तरीके से आने वाले time में हमारी country में project dolphin और project lowen को भी उसी तरीके से focus देकर चला जाएगा जैसे कि project tiger और project elephant को करेक्ट किया गया आगे forward project dolphin के बारे बात करें तो gangetic dolphin जो की country में national aquatic animal यान कि हमारी country का जो जलिया प्राणी है उसकी category में रखा गया था 2010 में ये गंगा पुत्रा रीवर में पाए जाती है इसी के साथ में जो tributaries हैं हाँ पर इंडिया बंगलादेश और नेपाल के अंदर ये नोर्मली dolphin आप लोग को देखने को मिलती है ये fresh water और जो marine water है ocean वाला water दोनों जगें आप लोग को देखने को मिलती है ठीक है नेस्ट बात करते हैं आपर project lowen के बारे में तो asiatik जो lowen होते हैं उनके बारे बात कियाती है तो protected area के अंदर पाए जाते हैं agro जो pastoral जो land है इसके अंदर पाए जाते है जिसे सोरास्टर वाला region हो गया गुजरात के अंदर में ठीक है next यहाँ पर additional component जो आप लोग को देखने को मिलेगा infrastructure requirement होगी technology इसी के साथ में expert जो होगे आपर जो particular area में काम करते हैं contribution करने के लिए provide कराएंगे information और world standard care और health management भी हाँ पर देखने को मिलेगा इन जानुरोखा देखिए अगर कोई भी चीज आप लोग अच्छा करना चाहते है न तो चहू मुखी विकास आप लोग को करना पड़ेगा यानिके चारो यह रहेगा कि यह उस रूम में भुषने का money करेगा और वहाँ पर तो ऐसा मौल रहता है तो यह सारी चीजे मिलकर अगर आप लोग काम करेंगे तो आप लोग एक अच्छे पढ़ाई कर पाएंगे और कहीं न कहीं इससे भी सबसे ज़्यादा जो जुरूरी रहता हो है मजबूरी यानिके क्यों आप लोग पढ़ रहे हैं आप लोग की कई सारे लोग मजबूरी के वैसे पढ़ते हैं कई सारे लोग मन लगा कर पढ़ते हैं मजबूरी नहीं, बस उन्हों का ऐसा होता है कि ये काम करने हैं तो किस category में आप लोग आते हैं तो वो भी एक बहुत बड़ा factor होता है जो आप लोग को बताता है कि किस direction में आप लोग जाएंगे तो सारी चीजें count करने के बाद में एक अच्छा result आता है तो ये सारी चीजें हैं जो आप लोग याद रख सकते हैं, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट न्यूस है आप लोग के सामने हाँ पर बात की जा रही है ये है एक particular personality जिनका नाम है सोमिया स्वामिनाथन सोमिया स्वामिनाथन आप लोग को याद होगा जब यहाँ पर इनको चीजेंटिस्ट अपोइंट किया गया था वर्ल्ड हैल्थ और उर्गनेशन पर उस टाइम पर ये काफी जादे न्यूस में थी और एक और न्यूस में रहने का रीजन इनका है वो है MS स्वामिनाथन MS स्वामिनाथन हमारी कंट्री में काफी important personality है जिनको agriculture scientist आप लोग बोलते हैं तो उन्हीं की पुत्री है ये जिनका नाम है सोमिया स्वामिनाथन स्वामिनाथन आजकेड में cheap scientist है world health organization में और इनके द्वारे हाँ पर तमिनलाडू की काफी help के गी है COVID-19 के साथ में लडने में during pandemic तो उसी के बारे में हाँ पर बात की जारी है कि जो तमिनलाडू की जो चीप निश्ट है उनके द्वारा special award यहाँ पर recognize किया गया है जिस तरीके से इनका रूल रहा COVID-19 के साथ में लडने में world health जो representative है आपर वो offer करते हैं एक तरीके suggestion state को health department को ताकि क्या-क्या major से pandemic यानि के जो महामारी है उसके साथ में कैसे लडना है तो यह काफी बड़ा रूल रहता है Somya Swaminathan जो है उनका 30 साल का experience है clinical care और research के अंदर में और work through her career जो translate इनके दोरा किया जाया है जो research है वो impactful program आप लोग को देखने को मिले इसलिए कोई particular personality गर किसी particular post पर बैठा है ना तो इसका मंदर यह है कि उसके अंदर कोई न कोई तो quality है जो दूसरों के अंदर नहीं है तभी वो इस post पर पहुंचा है जैसे आप लोग अगर किसी exam को crack करकर किसी post पर पहुंचते हो या फिर आप लोग कोई भी काम करते हो करको आप लोग चल कर teaching करने लगें करको आप लोग चल कर किसी particular post पर पहुंच जाए तो हाँ पर आप लोग पहुंचेंगे तो इसका मदलब यह है कि आप लोग ने एक particular threshold को पार किया है उस quality को आप लोग ने अचीव किया है जो उसके लिए requirement थी यह आप लोग बताएगा कई बार World Health Organization के बारे में आप लोग को पढ़ा है तब इस question को भी मैंने cover किया था आगे चलता हूँ नेक्स जो निउस है यहाँ पर यह particular personality के बारे में और अगर आप लोग उत्तर परदेश से ब्लोग करते हैं तो यह news आप लोग लिए थोड़ी और ज़्यादे important हो जाती है state PCS में आप लोगों से question पूछ ले जाते हैं तो यहाँ पर बात की जारी है former Indian Cricketer और उत्तर परदेश के जो minister है चेतन चोहान वो recently अभी उनकी death हो गई है multiple organ failure की वेसे 73 year के थे यहाँ पर यह जो इनके द्वारा game खेला गया है यहाँ पर late 70s में इनके द्वारा game खेला गया regular opener player थी सुरीन कावसकर साब के साथ में जब test match होआ करते थे आगे चल कर इनको अरजुन आवोर्ड मिला 1981 में next यहाँ पर 2016 से लेकर 2017 तक है chairman रहे है and IFT यहनिकर National Institute of Fashion Technology के 1991 से लेकर 1998 तक दो बार यह लोग सभा के लिए चुने गए है Amroha उत्तर परदेश से इसी के साथ में 2018 से लेकर 2020 तक यह minister for youth and sport रहे है उत्तर परदेश गोवर्मेंट के अंदर में ठीक है तो यह हैं आपर basically इनके बारे में news तो person specific news कई बार पूछ लिए आती है तो particular personality के बारे में थोड़ा सा idea आप लोग को होना चाहिए ठीक है आगे बढ़ते हैं important news है question बन सकता है क्योंकि आज केड़ में आप लोग जानते है कि कई सारे oil spill देखने को मिलते है जब लोग ocean के बारे में बात करते है तो वहां से जो भी चीज़े निकल कर आती है उनसे लिटी जो food ocean का use के जाते है तो उसके बारे में भी कई बार news बन जाती है तो यहां पर बात की जारी है particular जो marine products है उनके बारे में Export Development Authority तो इसको MPEDA के नाम से आप लोग जानते है यह basically open की जाते है quality control laboratory coastal area में इसके दोरा open किया गया है ताकि coastal area में जो भी product निकाल के लाए जाता है चाहे कोई मचली खाता है या फिर कोई केकडा खाता है जहिंगे खाता है जो coastal area से जो खटे की जाते है seafood जो भी होता है उसकी quality के बारे में हाँ पर बात की जाती है तो state का जो art of laboratory है उसके दोरा confirm किया गया product safety को as per the international laboratory जो requirement है और MPED जो है वो coordinate करती है जो union ministry of commerce है for central and state establishment engagement fishery protection के बारे में हाँ पर बात की जा रही है और allied जो भी activities होती है गुजरात relatively low instant आप लोगो देखने को मिलेगे antibiotic residue can seafood के अंदर में फिर भी आज केड़ में कई सारे area ऐसे देखने को मिलते है कई सारे consignment ऐसे आ जाते है जिसमें heavy metal देखने को मिलते है cadmium वगरा आप लोग यह सोचे मालिजे कोई आसपास में तालाब है उसमें जो मचलिया पालन किया गया और वो तालाब का पानी इतना गंदा है कि उसको एक तरीके से उसमें बदबु आती है अब वो जो मचलिया उस पानी के अंदर में रह रही है तो वहाँ पर उस पानी के अंदर में रहते हैं उन मचलियों को basically वहीं से पानी लेना है वहीं से oxygen लेनी है तो इस तरीके से उसी में उनका खाना पीना रहेगा तो उनके अंदर भी ऐसे तरीके की चीज़े आप लोगो पहुंचती नजर आती है तो इसलिए चेक करना जरूरी है काफी ज़द है कि उसके फूड के अंदर कोई गलच चीज़े तो नहीं है तो गुजरात के अंदर यहां पर इसको setup किया जा रहे है ताकि quality को control किया सके अगर सीब फूड के बारे में हम लोग बात करें तो तो important है थोड़ा सा idea होने चीज़े आप लोग को इसके बारे में important news है थोड़ा से detail में जान लेते हैं हाला कि पहले भी इसके बारे में discuss कर चुको हूँ यहां पर national digital health mission के बारे में बात के जा रही है पर दूसरा angle है फिला लिए आप हमारी country में 74 जब independence day celebrate किया गया तो उसके चलते हमारी country में ये एक national health mission जो था basically digital form में इसको launch के गया six union territory के लिए तो जो six जो basically अभी launch के गया था पूरी country के लिए पर six union territory में इसको पाइलेट वेस पर implement के जा रहे है चंडिगर लदाख दादर और नगर हवेली और दमेन द्यू पॉंडिचेरी अंडमा निकोबार और लक्षयदी तो यहां पर इसको implement के जा रहे है एम यही है कि जो citizen है उनके सामने जो भी basically right होता है कि उनको doctor मिलने चाहिए एक तरीक से proper appointment होनी चाहिए और payment से भी लेटर जो भी बात है वो सारी बात है हाँ पर देखने को मिलेगी National Health Authority जो है जिसको NHA आप लोग बोलते है यह apex agency है हमारी country में responsible है इस particular चीज को implement करने के लिए आयुष भारत परधान मंतरी जन अरोगय यह योजना के तहर विसीली government जो है वो design करती है, build करती है, roll out करती है और implement करती है जो है हाँ पर इस particular project के बारे में हम लोग बात करते है national digital health mission को, तो यह body है, इसके बारे में question आप लोगों से पुछा जा सकते है तो जो national digital health mission है, यह इंडिया के जो citizen उनको ID card प्रोवाइड कराएगा ताकि उनको जो service है medical वो प्रोवाइड कराएजा सके प्रोपर वी में जैसे कि आप लोग देखिए, अगर मैं आप लोग को बोलू कि आप लोग को अपनी एक ID बनानी है ठीक है, और आप लोग को preparation इस्टार्ट करनी है कई सारे बच्चे ऐसे हैं, जो नया नया अभी lecture देखना इस्टार्ट करते हैं तो वो अपनी ID बनाएंगे और इहां पर इस्टार्ट करेंगे ठीक है, मालीजे मैंने question पूछा तो वो answer देना इस्टार्ट करेंगे वीडियो के नीचे, अगर वीडियो के नीचे मालीजे आप लोग का नाम जो है, आप लोग का नाम मालीजे लडियो के नीचे, लडियो के नीचे comment के जा रहे है, लडियो को छड़ा जा रहे है तो अगर कोई मुझे mail करता है उससे little तो फिर मैं जाकर search करता हूँ कि यह अभी ही उल्टी चीदी हरकते कर रहे है पहले से ही कर रहा है, तो फिर वहाँ पर मैं उस बंदे को उसी साब से फिर ब्लोग करना है, क्या करना है, तो वह लोग के response के base पर मैं फिर वहाँ पर परपज क्या होता है, परपज यही होता है, कि पता चलता रहा है कि हिस्टी क्या है, तो ID कार्ड आप लोग को मिलेगा, तो बीमारी कब कब हुई है, उनके बारे में आप लोग को पता चलता रहेगा, और आप लोग उसका solution निकाल पाएंगे, ठीक है, तो यह बात थी जो करकर, पसंद नहीं आते हैं, तो डिसलाइक करकर, ताकि मुझे पता चलता रहे कि आप लोग इसको किसे enjoy कर पा रहे हैं, तो मिलता हूने इस लेक्चर में, बड़ोक नमस्ते, चोड़ो को प्यार, छोड़ी सी life और enjoy कर रहे हैं, तब तक के लिए, जैहिंद!